Onion peel fertilizer यानी प्याज का जो छिलका है उससे हम बनाएंगे आज तीन तीन fertilizer. तो इसको बोलते हैं onion peel fertilizer. तो इसका क्या बेनिफिट है, हम प्लांट में यानी पौधा में क्यों डालेंगे onion peel fertilizer और इसका नुकसान भी क्या है, किस तरीके से हमको सही तरीके से प्लांट में इस्तेमाल करना है। अदर्स न्यूट्रिशन के साथ साथ अनियन में रहता है, खास करके अनियन पील में रहता है भरपूर मात्रा में सल्फर और रहता है आयरन। तो ये सल्फर और आयरन हमारा प्लांट के लिए बहुत ही बेनिफिट देता है। Onion peel fertilizer का इस्तेमाल से प्लांट का सॉइल में कई प्रकार जो फंगस होता है, फंगस नहीं लगता है और भी कोई बीमारी, कहीं तरीके से बीमारी जो प्लांट का सॉइल में मिट्टी में लग जाता है तो उससे भी प्लांट को सेव करते हैं। और इसमें सल्फर रहने का कारण में onion peel fertilizer से आपका प्लांट में फूल कम बन रहा है, यानी कलियां पहले से ज़्यादा से ज़्यादा बन जाएगा और फूलों का साइज, फूलों का कलर भी एकदम निखर के आएगा। प्लांट तेज़ी से नया ग्रोथ पे आ जाएगा और उसमें जैसे धीरे-धीरे प्लांट मैच्योर होते जाएगा और फ्लावर फ्रूटिंग भी उसमें हो पाएगा। ऐसे भी फूलों वाले प्लांट, फलों वाले प्लांट होता है कि उसका ग्रोथ रुक जाता है, ना उसमें कलियां बनता है, ना उसमें फ्लावर खिलता है और ना उसमें फ्रूटिंग हो पाते हैं। तो आपके पास ऐसा कोई प्लांट है जिसके साथ ऐसे प्रॉब्लम हो ही रहे हैं, सालों साल आपके पास रह रहे हैं पर इसमें ना कोई कलियां बन रहे हैं, ना फूल और फ्रूटिंग हो पा रहे हैं, तो ऐसा कोई प्लांट है तो उसके साथ आप onion peel fertilizer का इस्तेमाल करिए। तो पहला fertilizer में हम क्या करेंगे, अनियन पील को बहुत ही अच्छे से धूप में हमने सुखा लिया है और इसको क्या करेंगे, हम पाउडर बना लेंगे। पाउडर बना के मिट्टी पे यानी सॉइल में इस fertilizer को, onion peel fertilizer को अच्छे तरीके से स्प्रेड कर देंगे और मिट्टी में पानी डाल देंगे। इस तरीके से आप अनियन पील को इस्तेमाल करेंगे तो अनियन पील का बेनिफिट आपका प्लांट में ज़्यादा से ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि ये जो ड्राई fertilizer यानी जो पाउडर फॉर्म में हम प्लांट में इस्तेमाल करेंगे, ये क्या करेगा, प्लांट का मिट्टी में धीरे-धीरे ये स्लो रिलीजिंग fertilizer के हिसाब से काम करते रहेगा। और अनियन पील में जो पोटेशियम है, सल्फर है, आयरन है, वो भी प्लांट में धीरे-धीरे एकदम fertilizer का कमी का दूर करते रहेगा। साथ में आप तो लिक्विड fertilizer देते ही रहोगे तो प्लांट का रूट का ग्रोथ, प्लांट का स्टेम का ग्रोथ और फ्लावर फ्रूटिंग का ग्रोथ होते ही जाएगा। तो हमको क्या करना है, देखिए मैं यहाँ पे कलेक्ट कर रही हूँ। अनियन के ऊपर जो पतला सा स्किन होता है उसी को ही हमको ले लेना है और अच्छे से कड़क धूप में सुखा के आपको ले लेना है। इसमें कोई मॉइस्चर यानी कोई नमी नहीं रहना चाहिए, इसलिए देखिए ऊपर का हिस्सा हमको लेना है और बहुत ही अच्छा तरीके से हमको पाउडर बना लेना है। तो ऑनियन पील का ये जो fertilizer है देखिए इस तरीके से बन गए हैं। बहुत ही आसान तरीके से आप आप घर पे ही बना सकते हो। और ये जो ऑनियन पील होता है ये वेस्ट होता है, हम ऑनियन को यूज़ करने के बाद इसको फेंक देते हैं। तो आप डेली बेसिस पे आपका घर पे ऑनियन का इस्तेमाल होते रहते हैं, तो आप डेली बेसिस पे इसको कलेक्ट करके रखिए। ऐसे कोई प्लांट नहीं है फूलों वाले, fruiting वाले, सब्जी वाले जिसमें ऑनियन पील fertilizer नहीं दिया जाता है, क्योंकि ऑनियन पील में जो तीन मेन इंग्रेडिएंट्स रहता है, तीन मेन न्यूट्रिशन रहता है, जैसे आयरन, सल्फर, पोटेशियम, ये तीनों जो न्यूट्रिशन है हर कोई प्लांट को, पौधा को चाहिए होता है। अब देखिए आपको मिट्टी को गुड़ाई कर लेना है और ऑनियन पील जो पाउडर हमने बना लिया है इस तरीके से स्प्रेड करके मिट्टी के साथ अच्छे से मिला देना है और आपको पानी दे देना है। तो इस तरीके से हम पहला स्टेप कर लिया है, यानी पहला fertilizer हमने इस्तेमाल कर लिया है। अब देखिए इस तरीके से हम बनाएंगे लिक्विड fertilizer, वो भी सेम ऑनियन पील को ही इस्तेमाल करके। तो ये जो लिक्विड fertilizer है हम किस तरीके से बनाएंगे और हमको ये क्या नाप लेना है। आप एक लीटर पानी के हिसाब से बनाएंगे तो आपको यहाँ पे चार पाँच जितना ऑनियन पील आपके पास रहेगा आप उतने से ही बना सकते हो। आप इससे ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो ऑनियन पील, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर आपको क्या करना है, ऑनियन पील को एक से दो दिन के लिए पानी में भिगो के रखना है और आपको दो दिन बाद जब आपको इस्तेमाल करना है अच्छे तरीके से छान के आपको जो fertilizer मिलेगा उसके साथ आपको दुगना पानी ऐड करके पौधा में आपको इस्तेमाल करना है। बिना पानी ऐड करके आपको प्लांट में देना नहीं है। आप सीधा-सीधा इस fertilizer को इस्तेमाल मत करिए। अब देखिए आपको दिखा रही हूँ, एप्लीकेशन तो आपको दिखाई दिया है, अब दिखा रही हूँ किस तरीके से। देखिए मैंने ये ऑनियन पील fertilizer को बना लिया था, एक कंटेनर में देखिए ये भिगो के रख दिया था और उसके बाद हम छान के इस्तेमाल किया है। और एक बार छानने के बाद आप दोबारा सेम तरीके से पानी डाल के इसको भिगो के रख दीजिए, आपको दोबारा fertilizer मिल जाएगा। अब आपको दिखा रही हूँ ऑनियन fertilizer से हम तीसरा प्रोसेस किस तरीके से इस्तेमाल करके ये तीसरा fertilizer हमको मिल गए हैं। और इसका कलर भी देखिए बहुत ही डार्क है, इसमें सारा न्यूट्रिशन आ गए हैं। ऑनियन पील fertilizer को हम किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे, अब इस जो fertilizer आपको दिखा रही हूँ, इसको भी आपको सेम तरीके से डबल पानी यानी दुगना पानी ऐड करके प्लांट में देना है। अब पहले आपको एप्लीकेशन दिखा देती हूँ। देखिए मैंने आधा fertilizer लिया था और आधा मैंने पानी ले लिया था और इसमें मैंने बार-बार चेक कर रही हूँ कि पानी गर्म तो नहीं है, क्योंकि ये जो पानी हम बनाएंगे, ये जो fertilizer हम बनाएंगे, इसको हम बॉईल करके यानी उबल के बनाएंगे, वो भी Onion पील को ही उबाल के बनाएंगे। तो पहले मैं एप्लीकेशन दिखा देती हूँ आपको। देखिए कोई भी flowering प्लांट हो, कोई भी fruiting प्लांट हो, वेजिटेबल प्लांट हो, आप किसी भी पौधा में इस fertilizer को इस्तेमाल करिए, आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा।
Onion पील
से बना हुआ है ये तीसरा fertilizer यानी तीसरा मेथड। आप इसको इंस्टेंट fertilizer भी कह सकते हो। ये बहुत ही जल्दी बन जाता है, दो मिनट, एक से दो मिनट में बन जाता है। और आपको सिर्फ क्या करना है, इसको छान के ठंडा करके डबल पानी ऐड करके कोई भी प्लांट में इस्तेमाल करना है। कोई भी प्लांट में आपका जो लीव्स है वो धीरे-धीरे पीला पड़ रहे हैं, ग्रीनरी उसमें थोड़ा-थोड़ा कम आपको नज़र आ रहे हैं। कोई भी प्लांट का मिट्टी पे आप डालिए, उसमें थोड़ा फंगस का बीमारी आपको लग रहे हैं, प्लांट मुरझा हुआ है, तो ज़रूर आप onion peel fertilizer को इस्तेमाल करिए। तो चलिए आपको दिखाती हूँ इसको किस तरीके से आपको रेडी करना है। देखिए पानी को अच्छा से आपको पहले बॉईल कर लेना है, उसके बाद आपको इसमें छोड़ना है Onion पील। Onion पील का ऊपर का स्किन, जो पतला स्किन होता है उसको तो आपको लेना है, उसके नीचे थोड़ा सा मोटा सा थिक एक स्किन भी मिलता है जो डार्क कलर का होता है, वो भी आप इस fertilizer में मिलाएंगे। जब इस बॉईल करके आप Onion पील को fertilizer के तौर पे इस्तेमाल करोगे तो इसमें आप डाल सकते हो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आपको सिर्फ एक से दो मिनट तक बॉईल करना है, उसके बाद ही आपको fertilizer रेडी हो जाएगा। और इसका कलर देखिए कितना अच्छा बढ़िया लग रहा है, अभी भी गर्म है। देखिए यहाँ पे धुआं आपको दिख रहे हैं। तो इसको पहले हमको ठंडा कर लेना है और ठंडा करने के बाद ये जो कलर आप देख रहे हैं ये और भी डार्क हो जाएगा। तो पहले हमको ठंडा कर लेना है, उसके बाद हम छान के इसके साथ पानी ऐड करके कोई भी प्लांट में, जिस, जिस प्लांट में हमारा कोई भी प्रॉब्लम चल रहा है उस प्लांट में तो डालना ही डालना है। उसके साथ में जिस पौधा में प्रॉब्लम नहीं है और भी ज़्यादा से ज़्यादा fruiting हमको चाहिए, flowering हमको चाहिए, तो उस प्लांट में तो हमको डालना ही डालना है। क्योंकि जब प्लांट flowering पे आते हैं, fruiting पे आते हैं, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको fertilizer देने का ज़रूरत होता है। और इस टाइम कौन सा fertilizer देना है हमको, fruiting और flowering के लिए जो fertilizer प्लांट को हेल्प करता है, यानी पोटेशियम हो गए, सल्फर हो गए, आयरन हो गए, इस fertilizer आपको onion peel fertilizer से ही मिलेगा।
इस तरीके से fertilizer बनने के बाद ये जो वेस्ट है आप इसको कंपोस्ट बिन में डाल दीजिए, नहीं तो इस तरीके से आप थोड़ा सा पानी में भिगो के रख दीजिए, आपको दोबारा fertilizer मिल जाएगा। अदरवाइज़ आप इसको अच्छा से धूप में सुखा के इसको भी पाउडर बना के आप प्लांट का मिट्टी पे आप इस्तेमाल करिए, नहीं तो आप क्या करेंगे पॉटिंग मिक्स के साथ भी आपको इसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देते हैं। गर्मी का टाइम पे एज ए मल्चिंग के तौर पे भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। पर आपको एक चीज़ ध्यान पे रखना है कि बरसात का टाइम पे ऐसे पाउडर fertilizer आपको प्लांट में देना नहीं है। सिर्फ onion peel fertilizer का ही बात नहीं कर रही हूँ, बरसात का टाइम पे बारिश के दिन पे कोई भी ड्राई fertilizer आपको मिट्टी पे नहीं देना है। अदरवाइज़ बाकी जो दो दो लिक्विड fertilizer आपके साथ शेयर किया है, आप उस fertilizer को साल में कभी भी इस्तेमाल करिए और ड्राई fertilizer भी साल में कभी भी इस्तेमाल करिए। सिर्फ बरसात का टाइम पे आपको लिक्विड fertilizer इस्तेमाल करना है, ड्राई fertilizer नहीं करना है। तो ये तीन तीन onion peel fertilizer आपको हर दस दिन बाद बाद पौधा में डालना है और जितना fertilizer आप लेंगे उसके साथ दुगुना पानी ऐड करके ही आपको पौधा में देना है। Onion peel fertilizer के ऊपर मेरा एक डिटेल्स वीडियो है, उसमें मैंने फंगिसाइड, इंसेक्टिसाइड किस तरीके से आपको इस्तेमाल करना है onion पील को, तो वो भी मैंने शेयर किया है। तो आप जानना चाहते हो और भी डिटेल्स इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो तो आप onion peel fertilizer के ऊपर मेरा डिटेल्स वीडियो भी चेक कर सकते हो। Onion peel fertilizer इस तरीके से ही आपको इस्तेमाल करना है। आज आपको सॉइल में किस तरीके इस्तेमाल करना है वो आपके साथ शेयर किया है। आपको फोलियर फीडिंग यानी पत्ते में भी किस तरीके से इस्तेमाल करना है उसके लिए मैं अलग वीडियो आपके साथ शेयर करूंगी। आज का वीडियो को लेके कोई क्वेरी है तो आप ज़रूर मेरे को पूछ सकते हो। fertilizer के बारे में और एक बार आपको रिपीट कर देती हूँ। आज का तीन तीन fertilizer में जो ड्राई फॉर्म में हमने बनाए उसको आप बना के स्टोर करके रख सकते हो। आप धीरे धीरे जैसे आपका सुविधा मिले आपके पास Onion पील आप इकट्ठा कर लेंगे तो उसको बना के आप स्टोर करके रखिए। प्लांट का रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप इसको इस्तेमाल करिए। पर बाकी जो दो लिक्विड fertilizer आपके साथ शेयर किया है उसको बना के आपको स्टोर करके नहीं रखना है। जब आप प्लांट में अप्लाई करेंगे उसके एक दिन से दो दिन पहले आप इस fertilizer को रेडी करना शुरू करिए और प्लांट में इस्तेमाल करिए। इसको स्टोर करके आपको इस्तेमाल नहीं करना है। हर मंथ दस दिन बाद बाद दस से पंद्रह दिन बाद में भी आप प्लांट में सॉइल में इस्तेमाल करिए, साल में कभी भी इस्तेमाल करिए। पर जिस दिन आपका विंटर में अच्छे से धूप नहीं निकलेगी उस दिन आपको इस्तेमाल नहीं करना है।
और बरसात का टाइम पे जिस दिन बारिश होएगी उस दिन आपको इस fertilizer को इस्तेमाल नहीं करना है। सिर्फ इतना ही सावधानी आपको लेना है और Onion peel fertilizer को लेके और कोई सावधानियाँ आपको नहीं लेना है। आप किसी भी कैसे भी तरीके से Onion peel fertilizer को इस्तेमाल करिए, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट आपका प्लांट में organic तरीके से मिल जाएगा। आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आज का वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं, मिलते हैं और कोई नया इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you friends, thanks for watching, happy gardening, take care and good bye.